आरियन कान ड्रक्स मामले से चर्चित हुए NCB मुंबई के पुर्वा जोनल डारेक्टर समिर्वान केड़े को बड़ा जटका लगा है ठाने जिला कलेक्टर ने नवी मुंबई में स्थित उनके सद्गुरू बार और रेस्टोरेंट का लाइसेंस रद कर दिया है आरोप है कि समिर्वान खेड़े की उम्र के बारे में गलत जानकारिया देकर सद्गुरू रेस्टोरेंट और बार के लिए लाइसेंस लिया गया था इस होटल और बार के लिए लाइसेंस की अरजी 1997 में दी गई थी ठाने जिलादिकारी राजश नार्वेकर ने ये कारवाई महराश्व प्रतिवंधक कानून की धारा 54 के तहद की है इस मामले में राज़े के एकसाइस दिपार्टमेंट ने समिर्वान खेड़े को कारण बताओ नोटीस बेजवाया था समिर्वान खेड़े ने जिस वक्त लाइसेंस के लिए अरजी दी थी उस वक्त वो नावालिक थे उनकी उम्र 17 साल थी ऐसे में वे बार के लाइसेंस के लिए अरजी कैसे दे सकते है यह सवाल NCP नेता और मंत्री नवाब मलिक ने भी उठाय था अप्ठाने के कलेक्टर ने इस पर एक्शन लिया है राजेश नारवेकर ने इस मामले में छेप अनने का आदेश दे कर लाइसेंस रद्द कर दिया है बार के लिए लाइसेंस लेनी के अनुबती उन्हें ही मिल सकती है जिनकी उम्र 21 साल या इससे अधिक हो लेकिन जिस वक्त समीर वानखिडे के नाम पर बार का लाइसेंस लिया गया उनकी उम्र इसमें कम थी 27 अक्तुबर 1997 को समीर वानखिडे के नाम पर बार के लिए लाइसेंस दिया गया उस वक्त समीर वानखिडे की पीता ग्यान देवानखिडे एक साइस ड्यूटी डिपार इस बारे में समीर वानखिडे को कारण बताओ नोटीज भेज कर यहाँ पुछा गया था कि गलत कागजाद जमा करने की वज़े से आपके नाम का यहाँ लाइसंस क्यों न रद्द किया जाए अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है जहाँ पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मैंजमेंट साथ ही यहाँ आप पास सकने है Flywheel Aviation Academy वन दिग्री त्री जब अपरचुनिटीज फ्लाइवील एविएशन अकाडमी जिव दिग्री और दिप्लोमा विद जोब फ्लाइवील एविएशन अकाडमी 365 गाली नगर LAD कॉलिट स्क्वेर बसाइड करनाथ का बैंक नागपुर